नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairscloud में। तो दोस्तों, भारतीय नौसेना ने गोवा मुक्ति दिवस के मौके पर स्वदेशी युद्धपोत mormugao का ट्रायल किया है और स्वदेशी युद्धपोत mormugao छिपकर वार करने में सक्षम है और कई मिसाइल और पनडुब्बी रोधी रॉकेट से भी लैस है। तो चलिए बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। भारतीय नौसेना ने आखिरकार स्वदेशी विध्वंसक युद्धपोत mormugao को समुद्र में उतार दिया है। इसे स्टेल्थ तकनीक से बनाया गया है। इसकी कई खूबियां इसे बाकी युद्धपोतों से खास बनाती हैं। वहीं भारतीय नौसेना ने गोवा मुक्ति दिवस के मौके पर दूसरे स्वदेशी विध्वंसक युद्धपोत mormugao को अरब सागर में पहली बार ट्रायल के लिए उतारा है और प्रोजेक्ट पी फिफ्टीन बी क्लास के इस युद्धपोत को 2022 के मध्य में नौसेना में शामिल करने की योजना है और INS Visakhapatnam project P fifteen B class के तहत निर्मित यह पहला जहाज है जिसे 21 नवंबर को मुंबई में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। अब इसी श्रेणी के दूसरे युद्धपोत mormugao को ट्रायल के लिए उतारा गया है। mormugao का निर्माण मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड यानी कि एमडीएसएल में किया गया है और इसमें कई विशिष्ट स्वदेशी तकनीकें लगाई गई हैं और नौसेना ने कहा है कि mormugao अपनी लड़ाकू क्षमताओं को बढ़ाता रहेगा और डायरेक्टरेट ऑफ नेवल डिजाइन ने इसे स्वदेशी तरीके से डिजाइन किया है। यह एक मीटर लंबा और 17.4 मीटर चौड़ा है और युद्धपोत का वजन तिहत्तर सौ टन है। इसमें चार गैस टरबाइन इंजन लगे हैं जिसमें यह 30 नॉट की गति यानी कि पचपन पॉइंट छप्पन किलोमीटर प्रति घंटा से चल सकता है। इतना ही नहीं, यह distroyer पचहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर समुद्री क्षेत्र की निगरानी भी कर सकता है। इसे स्टील्थ तकनीक से बनाया गया है। यह युद्धपोत परमाणु, जैविक और रासायनिक युद्ध के वक्त भी बचाव करने में सक्षम है। इसे एक तरह से देश का सबसे शक्तिशाली युद्धपोत कहा जा रहा है और इसमें ब्रह्मोस और बाराक एट जैसी मिसाइलें लगाई जाएंगी और विशाखापट्टनम श्रेणी का यह विध्वंसक युद्धपोत खतरे से निपटने के लिए सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइलों से लैस है। यह जमीन पर होने वाले हमलों के वक्त भी सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइलों से लैस है। और इस distroyer में इजराइल में निर्मित multi function surveillance threat alert radar M F radar लगा हुआ है, जो कई किलोमीटर दूर से ही हवा में मौजूद लक्ष्य को पहचान कर उस पर निशाना साध सकता है। इसके जरिए उड़ते हुए विमान पर भी 70 किलोमीटर और जमीन या फिर समुद्र पर मौजूद लक्ष्य पर 300 किलोमीटर की दूरी से निशाना लगाया जा सकता है। और यह विध्वंसक युद्धपोत mormugao एक किलोमीटर गन से लैस है। इसके साथ ही इसमें ए के छः सौ तीस एंटी मिसाइल गन सिस्टम मौजूद है और इस पर दो आर बी ई यू छः हज़ार एंटी सबमरीन रॉकेट लॉन्चर लगे हुए हैं। और युद्धपोत की सबसे बड़ी खूबी ये है कि अगर कभी मौसम खराब होता है तो ऐसी स्थिति में भारतीय नौसेना के हेलीकॉप्टरों को भी इस पर लैंड कराया जा सकता है। वहीं इसकी लॉन्चिंग के वक्त 2016 में नौसेना ने कहा था कि पी फिफ्टीन बी विध्वंसक युद्धपोत बेहतर ढंग से बचाव करने, समुद्री रखरखाव और जहाज की गतिशीलता के लिए नई तरह से डिजाइन हुआ है और इसमें रडार पारदर्शी डेक फिटिंग का इस्तेमाल किया गया है, जिससे इन जहाज़ों का पता लगाना बहुत ही मुश्किल है। और पी फिफ्टीन बी जहाज़ों को दो हेलीकॉप्टरों को ले जाने के लिए और संचालित करने के लिए सुसज्जित किया जाएगा। और I N S Visakhapatnam P fifteen B class का पहला विध्वंसक युद्धपोत है और इसी क्लास के दो अन्य युद्धपोत इम्फाल और सूरत को साल 2024 और 2025 में सेवा में शामिल करने की संभावना है। अब आप लोगों का क्या कहना है इस mormugao distroyer के ट्रायल पर, कमेंट में ज़रूर बताएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को प्रेस करें ताकि कोई भी वीडियो छूटे नहीं, सभी वीडियो आप तक पहुंचे। धन्यवाद।